Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। ठंडी का मौसम है तो अंडे का हलवा बनाना तो बनता है, तो आप इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक बार जब आप इस हलवे को अपने घर पर बनाएंगे तो बार-बार इसे बनाकर खाने को दिल चाहेगा, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी है और इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। अंडे का हलवा बनाने के लिए हमने एक ब्लेंडिंग जार लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे छः अंडे। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे एक कप दूध। तो दूध आप यहाँ पर उबला हुआ भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसे ठंडा कर लीजिएगा या फिर कच्चा दूध ऐड कर दें। तो एक कप कच्चा दूध हमने इसमें ऐड कर दिया। साथ ही में ऐड कर देंगे एक कप मिल्क पाउडर। देखिए, आप यहाँ पर मिल्क पाउडर की जगह मावा यानी कि खोया का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और थ्री बाई फोर्थ कप यानी कि पौना कप चीनी ऐड कर देंगे। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद हो तो आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई teaspoon orange food colour. Food colour यहाँ पर बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन हलवे को बढ़िया सा कलर देने के लिए आप इसमें कोई सा भी फूड कलर ऐड कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्सी जार में एक मिनट के लिए अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। तो देखिए, हमने इसमें जो भी चीज़ें ऐड की थी उसे हमने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। और हलवा बनाने के लिए एक पैन में हमने छः टेबलस्पून देसी घी ऐड कर दिया। घी गर्म होने के बाद हमने जो मिक्सचर ब्लेंड करके रखा है वो इसमें ऐड कर देंगे। तो इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो इस हलवे को बनाते वक्त इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को मीडियम या फिर हाई नहीं रखेंगे, बिल्कुल लो रखेंगे। और अगर आपने इसे चलाना छोड़ दिया तो इसमें बड़े-बड़े लम्स पड़ जाएंगे, जैसे कि हम अंडे की भुर्जी बनाते हैं तो कैसे बड़े लम्स पड़ जाते हैं उस तरह के। क्योंकि हमें इसका टेक्सचर सिर्फ दानेदार रखना है, इसलिए इसे लगातार चलाते रहिएगा और ज़रूरत पड़े तो इसे स्पेचुला की मदद से थोड़ा सा प्रेस करते रहिएगा। और चलाने के दौरान इसकी किनारियों पर जो मिक्सचर लगा है उसे भी हम उतार कर बीच में ऐड करते जाएंगे। तो देखिए, अभी लो फ्लेम पर इसे पकते हुए सिर्फ पाँच मिनट हुई है और आप देख सकते हैं कि इसका टेक्सचर खीर जैसा हो गया है। तो बस थोड़े से पेशेंस के साथ इसे और चलाते रहेंगे और इसे स्पेचुला की मदद से प्रेस करते रहेंगे।
तो आठ से दस मिनट तक लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हमने इसे पकाया है और आप देखेंगे कि इसका टेक्सचर बिल्कुल हलवे जैसा हो गया है, लेकिन अभी भी इसमें थोड़ा सा पानी बाकी है। तो आठ से दस मिनट तक पकाने के बाद जब ये इस स्टेज पर पहुंच जाएगा तब हमें इसकी भुनाई शुरू करनी है, क्योंकि हलवे की हम जितनी अच्छे से घी में भुनाई करेंगे उतना ही बढ़िया और टेस्टी halwa बनकर तैयार होगा। तो इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे चलाते हुए और प्रेस करते हुए तब तक पकाएंगे जब तक इसका जो पानी है वो सूख ना जाए और इसमें से घी ना रिलीज़ होने लगे। तो बस थोड़े से पेशेंस के साथ इस हलवे की भुनाई करते रहेंगे। इस हलवे को बनाने में आपको सिर्फ 20 मिनट लगेंगे। तो 8 से 10 मिनट तक पहले से लो फ्लेम पर पका लिया और फिर हमने मीडियम फ्लेम पर इसकी 10 मिनट तक और भुनाई कर ली। और इस स्टेज पर हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई से भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। हमने एक टेबलस्पून बादाम और काजू लिए हैं। साथ ही में फ्लेवर के लिए एक चौथाई टीस्पून इलायची पाउडर ऐड करेंगे। मिला लेंगे इसे और अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके इस मज़ेदार से हलवे को सर्व कर लेंगे। तो देखिए कितना दानेदार और परफेक्ट ande ka halwa बनकर तैयार हुआ है। ठंडी के मौसम में इस Winter special recipe को आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, क्योंकि अंडे की तासीर गर्म होती है और जब आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाकर खाने को दिल चाहेगा। और हलवे को सर्व करते वक्त हम गार्निशिंग के लिए थोड़े से ड्राय फ्रूट्स और तूटीफ्रूटी ऐड कर देंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसे ही आसान, सिंपल और यूनिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka YouTube channel पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।